हलो गाईज वेलकम बैक टू माय चैनल मैं हूँ दीप्तियो राज में आपके लिए बहुत ही अच्छा कुरता प्लादो सेट हॉल लेकर आई हूँ गाईज यह सारे कुरता प्लादो सेट जो रुपीज 500 में मैंने पहले पीज वीडियो शूट की वी है जिसमें रुपीज 500 म मैं ऐसा एक और हॉल लेकर रहा हूँ तो गाईज में यह वाला हॉल जो रुपीज 500 में लेकर आई हूँ इसमें कुरता प्लादो दोनों ही जो है 500 में है क्वालिटी बहुत ही अच्छी है पहनने में कमफर्टेबल है सबके लिंक आपको डिस्रिप्शन बॉक्स में मिल जा सब्सक्राइब पहन सकते हैं और गाई इस बाकी के दो जो है आप उनको वही गूमने जा रहे तो पहन कित सकते हैं शॉपिंग करने तो पहन सकते हैं घर में सकते हैं डिली वीर के लिए बैस्ट है इस अब के लिंक आपको डिस्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे करती मतल में एंको रिप्लाय कर दिती तो अब मुसे डेफिनितली बी कोई क्विशन है तो मैं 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 पूच सकते हैं तो चलिए अपना यह हम स्टार्ट कर लिए यह मेरा फॉर्स कूर्दा प्लाजो सेट आप देख सकते हैं इतना जाधा प्यार है यह क्रीम करर का है यह फ अब इनको बार खोल कर देख लिते हैं यह कुरता आप देख सकते हैं इसके फ्री फोर्ट स्लीव जै और बहुत सुंदर सा फ्लोरल प्रिंट हुआ है और पीछे भी जो ऐसे सेंग अलोवर यही प्रिंट हुआ है जो मिटीरियल है वह कॉटन मिटीरले प्लाजवर कुरता दो कॉटन के हैं 3-4 स्लीव और शौट कॉलर वाली नेक है कपड़ा जो है यह हलका सा ट्रांजी लगा मुझे हलका सा अगर आप इसके निचे कोई डाक कलर के इनर्स पहने तो वह जो है थोड़ा सा शो हो सकता है तो आपको यह रिकमेंड करूंगी आप इसके निचे जो लाइ 5.5 है और प्लाजो जो मुझे एंकल तक आया है और इसका मैं बहुत ही प्यारा लगा मुझे कालर बहुत अच्छा लगा यह वाला कलर मेरे पस था भी नहीं और इसका प्राइज 4.99 रुपीज है प्राइज यह मैं को स्क्रीन पे मेंशन कर दूंगी इसकी कूरती यह है प् प्रिंट हुआ है जो कूरती पे हुआ हुआ था ट्रांजी नहीं लगा मुझे यह कूरती के नीचे अगर थोड़े से डाकला के इनर्स पेनों पे तो थोड़े बहुत शो हो सकते है अधर वाइस कपड़ा बहुत अच्छा लगा मुझे कॉर्टर नहा और पीछे भी प्ला प्रिंट हुआ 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 है गाइस सेलिए यह मैं आपके क्लर्डर मेरे निक्स टी शर्डर बहुत प्यारा है कौफी ब्राउन कलर या फीर रांठ कलर में ग्रेंट काक्षरीर अब देख सकते हैं, काफी प्यारा लगा मुझे कलर, गाईस बैड्या एक्टेस ब्राइन में जो हैं वेक्टेस में में साइज में मुझे थोड़ा स्मय होटा मैंने साइज मंगाया है तो मुझे इसको जो जो आल्ट पर आणे के जुरूर्वत पड़ेगी तो चलिए गाईस यह है कुर्ता आप देख सकते हैं इसकी जो है 3-4 स्लीव बहुत संदरस पे जो है लीफ प्रिंट हुआ हुआ है क्रीम कलर से और ग्रे कलर का प्रिंट हुआ है कॉफी ब्राउन कलर है यह और इसकी जो लेंथ मुझे आई है वो नीज से नीचे आई है मेरे हाइड जो 5.5 है प 4.99 रुपीज में आई डूंट थिंग की मतलब यह कोई प्राइस वाले प्राइस में यह कूर्ती सेट जो है यह बेकार है बहुत ही बढ़िया है मतलब नॉट बैड इन दिस प्राइस सॉफ्ट क्लोथ है कलर कॉम्बिनेशन में बहुत क्लासी लगा मुझे इसका लाइट वेट है कॉटन के है दोनों तो मुझे काफी जादा प्यारा है बस मुझे थोड़ा लूजा है तो मैं इसको वाल्डर कराने के जुरूत पड़ेगी और इसको नेक है वह राउंड नेक है साइज एम मंगाया है एटेक्स ब्रांड है और इसमें इस कूर्ती में जो है पीछ दूनों में सीम वही प्रिंट दिया हुआ है और गाई इसके अगर लेक की बात करें तो मीडियम विथ है बहुत जादा नहीं है बट आपको बिलकुल भी टाइटने रहेगा यह भी कॉटन का मिटीरेल है तो काफी अच्छा लगा मुझे अच्छा लगा मुझे का प्लाज आप देख सकते हैं बहुत जादा प्यारा है बिलकुल फेस्टिव कलर है फेस्टिव आते ही हम लोगों के दिमाग में कौन-कौन से कलर जाते हैं पेंक हो गया गोल्डन हो गया यह रेड हो गया तो गाई यह उसी टाइप की कुरती है मतलब आप इसको फेस्टिव अकेजन मैंने पराइज जो एम मंगाया है और इसका प्राइज 4.99 रुपीज है यह है इसकी कूर्ति और यह है इसका पलासग तो गाईज चलिए हम इनको खोलन कर एक बड़ देख लेते हैं यह कूरती आप देख सकते मैंने साइज एम मंगाया है इस पे जो है गोटा लगा हुआ ह पेस्टिंग नहीं हुई वी तो यह ऐसे बहुत जल्दी निकलेगा नी गोल्डन कलर का गोटा है और इस टाइप से जिग-जाग इस पे जो है जिग-जाग वे में जो है स्टेच किया हुआ है राउन नैख है वी शेप ऐसे नीचे की साइड आ रहा है कपड़े की बात कर तो 3-4 स्लीव और स्लीव के एंड में इस टाइप से जो है आपको गोटा लगाया हुआ है 3 लेयर लगाई वी है और इसकी लेंध की बात कर रहे हम खुरती की तो यह मुझे नीज से थोड़ी नीचे आई थी और मेरी हाइड जो है 5.5 है कलर बहुत प्यारा लगा बिल्कुल फ इसका प्लाजो में जो है दोनों साइड पे लास्टिक दी हुई है यह भी जो है रायन मिटीरिल है बट मैंने जैसे आपको पहले भी बताया कि मिटीरिल बहुत ही सॉफ्ट आपको बिल्कुल भी चुबेगा नहीं और इसमें जो है नीचे की साइड पे जैसे बाजू पे यहां प υए दिए जो गोटा पेस्ट नियां पैस निके खुऑ और पीछे से बिलकुल यहां पर सेम ऐसे ही प्रेंट वह बतास प्रिंट और नीख दो कड़ की बादा करें तो लए वह इसकी में लेग है तो आपको बिलकुल यह था ताइब alltså अध़ को लेट को शुच्न प्लाजो लेटी हमेरा नेख्स खूरती प्लाजो तर्ट आप देख सकते हैं कि देखने में बहुत ज्यादा सुन्दर लग रहा है और बहुत सारे कलर्व है इसके इस इसक्स कलर्स अविलेबल आइस ब्राउन ब्ल्यू मल्टी कलर ब्लाक और जो है ब्लाक इसमें small size जो अवेलेबल नहीं होता और cash on delivery जो सारे ही products पे अवेलेबल ते जो भी मैंने आपको अभी दिखाए हैं और अभी भी यह जो है जो है जो है अभी इसी price में अवेलेबल है जो price में आपको इहां पर mention किया है आपको इनको खोल कर देख लेते हैं और इस कूरती प्लाजो set की जो प्राइस है वह है 489 रुपीज जो एक बार हम उपन करके देख लेते हैं यह है इसकी कूरती आप देख सकते हैं कलर बहुत ज़दा प्यारा लग रहा है और इसमें जो है आगे ऐसे front slit है आप देख सकते है इसे front में slit है और side में भी slits है तो यह कूरती वाले look दे रहा है side slits की विए से front में भी slit है color बहुत ज़दा प्यारा है color और भी जो है इसमें वह बहुत प्यार है इसकी नेक की बात करें तो सबीशेप कर नेक है जैसे आप देख सकते हैं इसका वीशेप कर नेक है स्लीव की फुल स्लीज निये शौट स्लीव है इसकी गाइस कपड़ा जो है यह cotton का कपड़ा है इस मैंने इसमें मंग आया है गाइस यह मैं आपको एक चीज बता दो कि यह जो कपड़ा है मुझे थोड़ा सा मोटा लगा देखने में मतलब जैसे चदर का कपड़ा नहीं होता मतलब यह फर्स्ट वाश के बाद जो है कपड़ा थोड़ा लूस तो हो जाएगा भी बहुत थिक सा कपड़ा लगा मुझे जैसे मतलब हमारे बेडशीट सूतिय उस टाइप से लगा यह प्राइस का 4.89 लेकिन कॉटन के ही है दोनों पीस कुरता और प्लाजो दोनों ही कॉटन के हैं और गाइस यह जो है मेरी हाइट 5.5 और जो ही कुरती है मुझे नीज से काफी नीचे आई है सो गाइस यह है इसका कुरता मैं आपको इसका जो है प्लाजो दिखा देती हूं गाइस यह है इसका प्लाजो आप देख सकते हैं बहुत सुंदर प्रिंट हुआ है प्लाजो आपको बांने के लिए नहीं आरहा यह जो साइड में दिया हुआ इन लोगों ने ऐसे और यह आपको यहाप साइड में जाकर सकते हैं वेश्ट के साइड में यह इसका प्लाजु और प्लाजु भी जो है cotton का है प्रिंट बहुत अच्छा लगा मुझे इसका और इसकी जो लेंथ है वो मुझे वह एंकल तक आई है और गाईस इसकी जो लेग है वो मीडियम विथ वाली लेग है मतलब बहुत ज्यादा खुली नहीं है आप देख सकते है मेरी चैनल को सब्स 파र्ट करा जारा है कि आबाह्ट कपार अगी जबंगा एया है। मिर इस वीडियो अभी था सकता ने आप तोटी सी बहुत सब्सक्राइब कर देना मेरी चैनल को our लाइक और मेरे इस वीडियो को अपनी प्रेंट सो फैमिल मारा शियर कर देना so guys that's it that's all for this video i'll meet you in my next video till then bye bye